हार्ट ब्लॉकेज हो, केटरैक्ट हो, ग्लुकोमा हो, किड्नी स्टोन हो, गॉल्ब्रेडर स्टोन हो समय आ गया है अपना सर्जन खुद बनने का क्योंकि हॉस्पिरल के दर्वाजे आपके लिए बंद हो चुके हैं तो क्या हम हाथ पे हाथ रखके इंज़ार करें, कब वो दर्वाजा दोबारा खुलेगा या फिर कहीं ऐसा नहों तब तक वो पेशेंट की सांसी बंद हो जाए क्या हम इसके ब्योंड भी कुछ कर सकते हैं, the answer is yes हम कर सकते हैं, बहुत कुछ कर सकते हैं, बहुत अच्छा कुछ कर सकते हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं एक update देना चाहूंगा अपने viewers को आपको तो पता ही है, पिछले दो मेने से ज़्यादा वक्त हो गय है मैं लगातार पेशन मागना करोना के पेशन जिनने मैं 3-step diet से ठीक करना चाता हूँ Finally मैं आपको बताना चाहूँगा कि मुझे करोना के पेशन मिल गए हैं लेकिन भारत से नहीं, भारत की सरकार से नहीं, किसी और देश से इसलिए confidentiality की वज़े से इस से आगे मैं फिलाल और detail नहीं दे पाऊँगा तो बात करते हैं आज के topic की how to become your own surgeon सबसे पहले मैं बात करता हूँ heart blockage यानि की coronary artery disease इसका मतलब यह है कि वो blood vessel जो blood supply करता है heart के muscle को उस blood vessel में कभी कभी blockage आयता है जिससे blood flow ठीक से नहीं हो पाता इसलिए ऐसे patient जब वो दोड़ते हैं या सीविया चलते हैं चड़ते हैं या फिर heavy कुछ उठाते हैं तो उनको दर्द होने लगता है एंजाइना होता है discomfort होता है ऐसे में डॉक्टर बोलते हैं एंजयोप्लास्टी करा लो bypass surgery करा लो लेकिन एक तीसरा intervention भी है जिसका नाम है natural bypass natural bypass कोई मेरा बनायोगा कोई method नहीं है यह medically साबित proven method अलड़ी है जो की MD level पर पढ़ाय जाता है और natural bypass मतलब आपका body खुदी सर्जन बनके blockage को repair करने का काम शुरू कर देता है मैं इसको समझाता हूँ आसान शब्दों में जब आप कोई car खरीते हैं कार में 4 पईये होते हैं 4 पईये के साथ साथ एक 5 पईया भी मिलता है आपको जिसे में बोलते है स्टेपनी उस वक्त तो पईये का कोई काम नहीं होता लेकिन वो जो manufacturer है उसने वो पईया इसलिए डाल दिया कि आपकी सफर में कहीं अगर कोई एक पईया पंचर हो जाए तब आप उसे replace कर देंग विद इस स्टेपनी ताकि वो journey आगे तक चले बीच में न रुख जाए ठीक उसी तरह से आपका और मेरा manufacturer यानि की भगवान ने जम्हें में बनाया तो हमारे body में हजारों की तादाद में स्टेपनी डाल दिये जिसे हम बोल सकते हैं medical फ़र्शा में collateral arteries ताकि जिन्दिगी की सफर में कई अगर कोई एक blockage कहीं आ जाए तो वो जो स्टेपनी collateral arteries है body उसे यूज़ करके आपकी जिन्दिगी की काड़ी को आगे तक ले जाए ये जो collateral arteries होते हैं वो बहुत ही छोटे होते हैं microscope से वो आप देख सकते हैं वो network की तरह पूरे body में है unused like the stepney तो जब भी कभी blockage हो चाहिए वो heart में हो या कहीं और भी हो तो body अकसर उस stepney को use कर लेता है लेकिन body उस stepney को यानि की collateral arteries को use तभी कर सकता है जब body के अंदर nitrous oxide reproduction बढ़ जाए Nitrous oxide reproduction को बढ़ाने के लिए body को खास तरह की nutrition क्या हो शकता है so उस nutrition के मिलते ही body अपना nitrous oxide production enhance कर देता है जिससे collateral arteries के माधियम से blood vessels which is a blood vessel blood supply होता है to the heart and heart starts functioning like before पहले की तरह जब वो बहुत strong था तो आपको क्या करना है इसके लिए सिर्फ आपको करना है you have to start with DIP diet phase 2 DIP diet phase 2 को अपनाना है अब DIP diet phase 2 क्या है इसके लिए screen पे दिये वे link में जाके आप video देख सकते हैं यह video मैंने भी recently बनाया था मेरे YouTube channel में Facebook में Telegram में है लेकि हो सकता है कि यहां से delete हो जाया अकर delete हो जाता है और साथ में green और red juice green मतलब spinach याने की पालक और red मतलब tomato या चकुंदर इन में से कोई भी एक vegetable लेंगे घुमा फिरा के और उसका करीब 200-200 ml juice निकालेंगे fresh juice और उसको पीने में लगने चाहिए 10-15 minutes जब पेट भरो तब नहीं जब पेट खाली हो जैसे lunch से पहले या dinner से पहले ऐसे time पर और ऐसा अगर आप एक मेहने तक कर सकते हैं तो on average मैंने देखा है कि it takes only one month और उसके अंदर ही blockage almost चला जा जाता है अजर कैसे बहुत चलेगा blockage चला गया बड़ा ही simple है अगर वही वाले activity जिसके करने से आपके एंजाइना होता था याणि की pain अब अगर उसी activity से pain नहीं हो रहा है इसका मतलब either blockage बहुत छोटा हो चुका है या गाइब हो चुका है जब आपको अराम मिल जाए जब pain गाइब हो जाए उसके बाद phase 2 DIP diet की जगह अगर आप चाहे तो standard DIP diet पर ही रह सकते हैं for rest of the life number one number two जो green and red juice है उसका काम खतम हो चुका है अगर आप चाहे तो उसको discontinue भी कर सकते है तो लेकिन DIP diet में रहना जरूरी है ताकि इस तरह के problem द दूपरा ब्लॉकेज होई ना यह तो ही हार्ट की बात अब करते हैं cataract की बात, glaucoma की बात या फिर कई सरे लोग हैं जिनके मोटे मोटे चश्में लगे हैं वो चश्मों से छुटकारा पाना चाहते हैं उनकी बात बहुत सिंपल है आपके लिए आपको भी DIP diet phase 2 में रहन every day for 15 to 20 minutes अब यह shoulder neck and eye rotation exercise क्या होता है जानने के लिए आप screen पे दिये वे उस link में जाके मेरे वीडियो को देखेंगे जो कुछ साल पहले मैंने बनाया था मेरे YouTube channel में है मेरे Facebook में भी है और इस वीडियो को देखके वो exercise सीखके आप उसको अपनाएंगे हर दिन 15-20 minute कभी भी and it takes on average about 3 months time और आप देखेंगे कि cataract वाली प्रावल्लम ग्लोकोमन वाली प्रावल्लम और मुस्ट चली जाएगी और अगर पूरी तरह चली जाती है तो वो exercise करना discontinue भी कर सकते हैं और diapidite phase 2 की जगह आप standard diapidite में रहेंगे forest of the life ताकि इस तरह की प्रावल्लम दुआ र death तो acute में symptomatic relief बड़ा important है symptomatic relief के लिए pain management के लिए फिर उसी वीडियो को मैं refer करूंगा जो वीडियो मैं थोड़े देर पहले बताया था उस वीडियो में जाके pain management कैसे करना वो सीखना आपको उससे immediate relief तो patient को मिल जाएगा लेकिन अब important बात है वो stone को dissolve करना stone को dissolve करने के लिए फिर वही idea DIP diet phase 2 for 3 to 6 months अब 3 मेन लगेगा या 4 मेन लगेगा या 6 मेन लगेगा या हो सकता है उसे थोड़ा और ज्यादा time भी लगे depend on कि वो stone का size कितना है वो कितने सारे stone है लेकिन एक important बात यह है कि DIP diet phase 2 start करते ही आप देखेंगे कि within few days अब जो frequency of attack कम हो जाएगा और जो pain की intensity वो भी कम हो जाएगी लेकिन यह तो हुई एक बात लेकिन साथ में आपको add करना है कुल्थी का डाल का पानी कुल्थी का डाल क्या होता इसे कहते हैं English में horse gram अब देखिए यह horse gram और यह horse gram करीब 20 gram कुल्थी का डाल लेना है एक मुठी भर और लेके उसको 200 ml पानी में आपको boil करना है तब तक जब तक की 2 ml पानी 100 ml में convert ना हो जाए और वो जो 100 ml उसे च्छान लेना है वो पानी को और उसका आधा पानी यानि की 50 ml पानी आपको लेना है बेकफास से पहले खाली पेट में और आधा लेना है 50 ml जो बचा हुआ है वो डिनर से पहले और ऐसा एक मेहने तक pain नहीं हो रहा है कोई discomfort नहीं है तो इसका मतलब यह कि stone या तो पूरी तरह dissolve हो गया है या बहुत ही छोटा हो गया है और ऐसे case में आप क्या कर सकते हैं यह कुलती का डाल का पानी यानि कि horse gram का जो पानी है boiled water boil करने के बाद का जो पानी है उसको आप discontinue कर सकते ह लेकिन phase 2 वाले diet को एक मेहने और चलाएए और एक मेहने और चलाने के बाद भी कोई दर्द नहीं है इसका मतलब sure हो गया कि stone is almost gone अब आप चाहे तो standard डियाइपी डाइट बेसिक डियाइपी डाइट पर रह सकते हैं for rest of your life ताकि दुबारा से stone बने ही ना मैं उमीद करता कि यह method आप पे काम करेंगे जैसे इस method ने हजारों और patient को ठीक किया है आपको भी lab मिलेगा अगर आपको lab मिलता है अगर यह method काम करता है तो you have to give me something in return आप मुझे क्या देंगे बहुत सिंपल है सबसे पहले आप यह अंताजा लगाईए कि अगर यही surgery मुझे करानी होती तो कितना पैसा लगता मालो heart surgery करानी होती तो पांच लाग रुपे लगता उसको आधा कर लीजे धाई-लाग धाई-लाग तो खुद को दे दीजे after all आप अपने मेहनत किये आप ही सरजन है तो आपकी फीस मिल गया आपको बाकी जो धाई-लाग है वो अपने आसपास जो गरीब लोग है उनमें बाट दीजे वो लोग जो रोज कमाते हैं और रोज खाते हैं पिछले पचास दिन से ना तो कमाया शायद खाया भी नहीं होगा कफी मेथड से लगबक 70, 80, 90% तो आप ठीक होई जाएंगे लेकिन फिर भी गुंजाईश रह जाएगी 10 से 15 पतिशत की वो गुंजाईश को पूरा करेंगे वो लोग दुआएं दे के उनकी दुआएं जरूर काम करेंगी आप जरूर दुबारा हेल्दी हो जाएंगे एक दिन ह जरूर मिलेंगे मैं दॉक्टर विशुरू प्राइचाधरी आल दे बेस्ट तैंक यू जाहिन